CBSE class 9th और 11th के बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनका रिजल्ट आ गया है, पास हो गए हैं। कुछ ऐसे भी बच्चे हैं जिनका कंपार्टमेंट आ गया है या री एग्ज़ाम होना है। वहीं class 10th और ट्वेल्थ के भी ऐसे बच्चे हैं जिनको कंपार्टमेंट टू या थ्री की परीक्षा देनी है, जो कि अप्रैल में शुरू होने वाली है, छब्बीस अप्रैल से। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि compartment exam का क्वेश्चन पेपर कैसे बनता है, चाहे नाइन्थ और इलेवेंथ के बच्चे हों या टेंथ और ट्वेल्थ के बच्चे हों, सब के लिए मैं इसमें डिस्कस करने वाला हूं। और चूंकि इस बार कुछ नए नियम आए हैं, इस वजह से दिक्कतें बढ़ी हैं, बच्चों को समझ में नहीं आ रही हैं। और हम आपको ये भी बताएंगे कि पिछले साल ये क्वेश्चन पेपर कैसे बना था। ये सब कुछ मैं आपको दिखा के समझाने वाला हूं कि किस तरीके से compartment exam कंडक्ट होगा, किस तरीके से आपका पेपर होगा। अगर आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है तो कौन सा तरीका अपना करके आप आसानी से पास हो सकते हैं, चाहे class 10th हो या ट्वेल्थ हो। नाइन्थ और इलेवेंथ के बच्चों के लिए भी, भी हम बात करेंगे। साथ ही में हम जानेंगे कि किस तरीके से सप्लीमेंट्री का पेपर बना है नाइन्थ और इलेवेंथ का, और class 10th और ट्वेल्थ के board exam का पेपर इस बार किस तरीके से डिज़ाइन हुआ है, कैसे आने वाला है। तो ये सारी बातें हम शेयर करेंगे बच्चों। लेकिन आपसे उम्मीद है कि आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक और शेयर तो करेंगे ही करेंगे, और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे। तो हेलो दोस्तों, मैं उमानाथ पांडे स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel government exams Adda में। मैं आपको बता दूं कि जिन भी बच्चों का कंपार्टमेंट आया है वो बच्चे सभी कमेंट करके बताएंगे कि किस स्कूल में पढ़ रहे हैं नाइन्थ और इलेवेंथ में, और जो बच्चे class 10th और ट्वेल्थ का एग्जाम देने वाले हैं कंपार्टमेंट सेकंड का या थर्ड का, वो भी हमें कम, कमेंट करके बताएंगे कि कंपार्टमेंट सेकंड का एग्जाम दे रहे हैं, कंपार्टमेंट थर्ड का। अब आपके सबके मन में होगा कि आपका क्वेश्चन पेपर कैसा आएगा। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा class 10th और class 12th के बच्चों की, उसके बाद में फिर मैं नाइन्थ और इलेवेंथ के बच्चों की बात करूंगा बच्चों। तो आपको मैं बता दूं कि class 10th और ट्वेल्थ के जितने भी बच्चे हैं उनका थ्योरी का पेपर होना है। छब्बीस अप्रैल से एग्ज़ाम शुरू है और अब काउंटडाउन शुरू हो गया है, बहुत ही कम समय बचा है। तो compartment exam एक ऐसा एग्ज़ाम है जिसमें आपको एक या दो विषयों में मौका मिलता है, क्लास 10th में और नाइन्थ में दो विषय, और इससे ज़्यादा भी मौका मिल सकता है नाइन्थ क्लास में तीन चार सब्जेक्ट में भी स्कूल वाले मौका दे सकते हैं, लेकिन class 10th में दो ही सब्जेक्ट और class 12th में एक सब्जेक्ट में आप कंपार्टमेंट का फॉर्म भरे होंगे और इसकी परीक्षा आपको देनी है। अब बात आती है कि इसका क्वेश्चन पेपर हार्ड आता है या इजी आता है। तो बच्चों, इसका जो compartment exam है ये दो तरीके का होता है। एक होता है स्पेशल compartment exam, जो मेन एग्ज़ाम के रिजल्ट के आने के बाद में, जैसे ये board exam होने वाला है, इसका रिजल्ट आएगा, जो बच्चे फेल होंगे उसके बाद एक कंपार्टमेंट स्पेशल एग्ज़ाम होगा जो सिर्फ compartment exam कहलाएगा। उसमें जो बच्चे पार्टिसिपेट करेंगे उनका पेपर थोड़ा सा ईजी आता है। लेकिन जो board exam का पेपर है, जैसे अभी ये जो board exam होने वाला है, इसमें जो बच्चे कंपार्टमेंट का फॉर्म भरे हैं और एग्ज़ाम देने वाले हैं, ये क्वेश्चन पेपर कंपैरेटिवली हार्ड आता है, क्योंकि CBSE का एक स्टैंडर्ड है, वो कभी भी अपने board exam के पेपर को लो नहीं रखती। हेलो बच्चों, अगर आप अनअकैडमी पर कोई भी सब्सक्रिप्शन बाय करना चाहते हैं तो जल्दी कीजिए, क्योंकि एक अप्रैल से इसकी प्राइसेस बढ़ने वाली हैं, चाहे वो आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन हो या फिर प्लस सब्सक्रिप्शन। बच्चों, अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन बाय करते हैं तो आपको इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स के द्वारा इंटरेक्टिव लाइव क्लासेस मिलेंगी, लाइव टेस्ट और क्विजेज होंगी, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज और पीडीएफ्स मिलेंगे। साथ ही में अगर आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन बाय करते हैं तो प्लस वाली सारी बेनिफिट्स तो मिलेंगी ही मिलेंगी, आपको पर्सनल मेंटर मिलेगा, लाइव डाउट सॉल्यूशन होगा, पेरेंट कनेक्ट की सुविधा मिलेगी और स्टडी प्लानर भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा बच्चों। इसके अलावा बच्चों, क्रिएटिव कॉर्नर अब वापस आ गया है, जिसमें किसी भी 12 मंथ या उससे ज़्यादा के सब्सक्रिप्शन पर आपको मिलेगा थ्री मंथ्स का सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री। इसके अंतर्गत 25 से 28 मार्च तक CBSE क्लास 6 से ट्वेल्थ या कोई भी फाउंडेशन कोर्स को आप परचेज कर सकते हैं। इसके अलावा CBSE class 10th और ट्वेल्थ के बच्चों के फाइनल एग्जाम्स की लास्ट मिनट प्रिपरेशन को बूस्ट करने के लिए, उसे चेक करने के लिए अनअकैडमी लेकर के आया है इमर्ज मॉक टेस्ट सीरीज बिल्कुल फ्री। तो बच्चों अभी जाएं, मेरा कोड यूज़ करें GEA और इनरोल करें फ्री में। वीडियो डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक दिए हुए हैं, अभी यूज़ करें मेरा कोड GEA और पाएँ किसी भी सब्सक्रिप्शन पर ten percent off. So let's crack it with Unacademy. अगर class 9th और इलेवेंथ के बच्चों की बात करें तो नाइन्थ और इलेवेंथ के एग्ज़ाम के बच्चों का चूँकि क्वेश्चन पेपर स्कूल लेवल पर ही बनता है, इसलिए क्वेश्चन पेपर इजी रखा जाता है। स्कूल वालों को भी पता है कि ये बच्चे भी फेल हुए हैं, इन बच्चों को ज़्यादा टाइम भी नहीं मिलता है पढ़ाई करने के लिए, तो इन बच्चों का पेपर ईजी रखा जाता है। <clears throat> अब बात ये बनती है कि अगर आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है, क्लास 10th में है, class 12th में है, तो आपको क्या करना चाहिए? बच्चों क्लास 10th और ट्वेल्थ में है तो अब मौका ये नहीं बचा है कि आप सब कुछ पढ़ करके पास हो पाएंगे। अब आपको सेलेक्टिव स्टडी करनी होगी, क्या पढ़ना है, क्या इंपॉर्टेंट है, इस पर ध्यान देना होगा। अगर सब कुछ पढ़ने के चक्कर में पढ़ेंगे तो कुछ भी नहीं पढ़ पाएंगे और आप, आप फेल हो जाएंगे। तो इसीलिए इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स को सिलेक्ट कर लीजिए। अगर आपको नहीं पता क्या है तो दोस्तों से हेल्प ले लीजिए, टीचर से हेल्प ले लीजिए और अपने नोट्स से पढ़िए, खुद के नोट्स से। अब अगर आपके पास में खुद के नोट्स नहीं है, आपके पास में कोई टीचर या कोई फ्रेंड या कोई घर में गाइड करने वाला नहीं है, तो हमारा आनलाइन सपोर्ट ग्रुप अभी भी आप ज्वाइन कर सकते हैं और इस कम समय में भी अगर आप हमारी बात मानेंगे तो बहुत ही आसानी से पास हो जाएंगे। लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में मैं दे रहा हूँ, थोड़ी सी फीस लगेगी लेकिन बच्चों आप अपना समय बचा ले जाएंगे, क्योंकि अगर अभी आप, अभी तक आपने कुछ नहीं पढ़ा है तो एक स्पेशल स्ट्रेटजी ही आपके लिए काम करेगी। Class 9th और इलेवेंथ के बच्चे हैं, उनको तो भाई टाइम ही कम मिला है, चूँकि अभी अभी आपका एग्जाम कुछ दिन पहले ही हुआ था, तो रिवीजन करने का मौका आपको मिलेगा, एक आध हफ्ते का टाइम हो सकता है स्कूल वाले दें, और अच्छे से पढ़ाई कर लीजिए। अब बात करते हैं कि क्वेश्चन पेपर कैसा बना है, ईजी या हार्ड। तो मैं बता दूं बच्चों कि अगर आप board exam की बात करें तो board exam में पिछले सालों की तुलना में इस बार थोड़ा सा टाइम ज़्यादा है, तीन घंटे का पेपर होता था, इस बार दो घंटे का पेपर है। क्वेश्चन पेपर पहले बड़ा बनता था, इस बार हाफ सिलेबस से बना है और नंबर ऑफ क्वेश्चंस बहुत ही कम है। तो इसका बेनिफिट तो आपको मिलेगा, क्योंकि क्वेश्चन पेपर भले हार्ड बना है लेकिन क्वेश्चंस कम आएंगे और टाइम दो घंटे का है, तो इस वजह से आप इसमें थोड़ा सा फ़ायदा तो पाएंगे ही पाएंगे। लेकिन ये फ़ायदा तब मिलेगा जब आप क्वेश्चन को समझ पाएँ और पढ़ के जाएंगे। तो पेपर तो थोड़ा हार्ड बना है कंपार्टमेंट, अब चूंकि board exam है तो board exam के साथ ही में वही क्वेश्चन पेपर आपको मिलेगा जो रेगुलर बच्चों को मिलेगा। तो ये पेपर कभी भी बहुत इजी नहीं आता बच्चों, इसका एक स्टैंडर्ड होता है, CBSE से कभी डाउन नहीं करती। लेकिन फ़ायदा ये है कि क्वेश्चंस कम हुए हैं, सिलेबस बस वही है कि आपको थर्टी फाइव परसेंट सिलेबस पढ़ना था, आपने टर्म टू का सिलेबस देखा ही होगा, सेवेंटी परसेंट का आधा वही उतना पढ़ना था, क्वेश्चंस कम है, टाइम ज़्यादा है, तो ये सारे फैक्टर्स आपके फेवर में हैं। और अगर आप थोड़ा सा भी सिंपली मतलब अगर मन लगा करके पढ़ के गए तो आसानी से आप पास हो जाएंगे। अब एक बात मैं और कर दूं इस बीच में कि मैं आपको ये बता दूं वीडियो ख़त्म करने से पहले कि कुछ सब्जेक्ट ऐसे हैं जिनके क्वेश्चन पेपर्स हर साल टफ रहते हैं। अगर आपका ये सब्जेक्ट है तो आपको थोड़ा सा ध्यान देना है। इस बार जो क्वेश्चन पेपर ज़्यादा टफ आने की उम्मीद है उसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं और आपको बता देते हैं। तो बच्चों इस बार चाहे class 10th हो या class 12th हो, मैथ्स का पेपर थोड़ा सा टफ रहने की उम्मीद है। इसके अलावा जो केमिस्ट्री है और फिजिक्स है, इसमें भी फिजिक्स का पेपर अगर आपका है तो थोड़ा सा सिक्योर हो जाइए, अपने आप को सिक्योर कर लीजिए। फिजिक्स का पेपर हर बार रुलाता है CBSE में। वैसे अगर आपका अनुभव है तो आप हमें बताइएगा कि किस तरीके का पिछला पेपर रहा है आपका। तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, इसके अलावा इसके बाद जो नंबर आता है वो आता है अकाउंटेंसी का। अकाउंटेंसी के बच्चे हैं अगर आप, या इकोनॉमिक्स आपने ले रखा है, या बायोलॉजी का ही पेपर अगर हम देख लें तो board exam के बायोलॉजी का पेपर भी इजी नहीं आता है। तो ये सारे ऐसे पेपर्स हैं, अगर आपको इसमें compartment exam देना है तो आपको मन लगा करके पढ़ाई करनी होगी और कम से कम उन चीज़ों को सेलेक्टिव पढ़ करके जाना है जो आता है। पिछले साल हमने मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में या अकाउंटेंसी में बहुत सारे बच्चों को इंपॉर्टेंट वगैरह बताया था और उनमें से बहुत सारे क्वेश्चंस आए थे। तो अगर आप टॉपिक देख सकते हो, कहीं से आपको मिल जाता है, सेलेक्टिव पढ़ करके जाओगे तो कोई भी सब्जेक्ट टफ हो, इजी हो, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, आप आसानी से पास हो जाओगे। और Passing Marks तो लाना इस बार बहुत आसान है, क्योंकि आपको भी पता है कि जितना टर्म वन में आपको, जितना टर्म टू में मिलेगा उतने ही मार्क्स आपको टर्म वन में भी मिल जाएंगे। तो थोड़ा सा अगर बेहतर नंबर टर्म टू में ले आए तो आसानी से पास हो जाएंगे। अब class 9th और इलेवेंथ के बच्चे हैं, उनको मैं सिलेबस बता दूं। नाइन्थ और इलेवेंथ के बच्चों का सिलेबस वही रहेगा जो टर्म टू का सिलेबस था।
इसी पर उन लोगों का एग्ज़ाम होना है, तो अपनी तैयारी अच्छे से कीजिए। हमारी ढेर सारी शुभकामनाएं आपके साथ में है बच्चों। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि आने वाले टाइम में इस पर हम और वीडियोस आपके लिए लेकर के आने वाले हैं। प्रूफ दिखा करके आपको समझाएंगे कि ये क्वेश्चन तो इस बार आने ही आने वाला ही है। तो हमारी ढेर सारी शुभकामनाएँ हैं आपके एग्ज़ाम के लिए। All the best, may God bless you. Thank you for watching this video.